Hello students, welcome again to learn with Ditiman. तो हम कर रहे थे भारत के संविधान के महत्वपूर्ण अनुच्छेद। हमने भाग चार तक कंप्लीट कर लिए थे, जिसमें हमने लास्ट भाग चार का मौलिक कर्तव्य देखा था। मौलिक कर्तव्य जो थे वो हमारे ग्यारह थे, ठीक है। चलिए आज हम भाग पांच संघ की जो शासन व्यवस्था है वहां से स्टार्ट करेंगे। तो अनुच्छेद बावन भारत का एक राष्ट्रपति होगा, यानी राष्ट्रपति के पद का विवरण जो है वो अनुच्छेद बावन में है। अनुच्छेद तिरपन संघ की कार्यपालिका शक्ति, अनुच्छेद चौवन राष्ट्रपति का निर्वाचन। तो ये तीनों जो हैं वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट रहता है वो है अनुच्छेद साठ और अनुच्छेद इकसठ। अनुच्छेद साठ जो है वो राष्ट्रपति द्वारा शपथ का विवरण है और अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति पर जो महाअभियोग लगाया जाता है, यानी राष्ट्रपति को हटाने की जो प्रक्रिया है उसका वर्णन जो है वो अनुच्छेद इकसठ में मिलता है। यहाँ हम केवल वही इंपॉर्टेंट करेंगे जो आपके एग्जाम में आने की पूरी संभावना होती है। तो अनुच्छेद बावन जो है वो पद का विवरण करता है, अनुच्छेद तिरपन संघ की कार्यपालिका शक्ति, अनुच्छेद चौवन राष्ट्रपति का निर्वाचन, अनुच्छेद साठ राष्ट्रपति द्वारा शपथ और अनुच्छेद इकसठ जो है वो महाअभियोग यानी हटाने की प्रक्रिया है। नेक्स्ट, उसके बाद अनुच्छेद तिरसठ भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। तो उपराष्ट्रपति के पद का विवरण अनुच्छेद तिरसठ में है। तो आपको बहुत आसानी से याद रख पाओगे कि अनुच्छेद बावन जिसमें राष्ट्रपति के पद का विवरण है, उसी प्रकार अगर उसमें दस ऐड कर देंगे तो अनुच्छेद तिरसठ जिसमें उपराष्ट्रपति के पद का विवरण है। अनुच्छेद चौसठ उपराष्ट्रपति का राज्यसभा के पदेन सभापति होना, राज्यसभा का सभापति कौन होगा? उपराष्ट्रपति। तो इसका विवरण है अनुच्छेद चौसठ के अंतर्गत। उसके बाद नेक्स्ट हम चलते हैं अनुच्छेद छियासठ जिसमें उपराष्ट्रपति के निर्वाचन का वर्णन मिलता है। यहाँ आपको ज्यादा याद रखने की जरूरत नहीं है, जितने इंपॉर्टेंट हैं उन्हीं को मैं आपको बताती जाऊंगी। नेक्स्ट है देखिए अनुच्छेद सेवेंटी टू, अनुच्छेद बहत्तर, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें क्या है कि क्षमता आदि की और कुछ मामलों में दंडादेश के निलंबन, परिहार या लघुकरण की राष्ट्रपति की शक्ति, यानी राष्ट्रपति को यह शक्ति है कि वह मृत्यु दंड जो होता है उसे क्षमा करने का अधिकार रखता है। राष्ट्रपति का समाधान का अधिकार अनुच्छेद बहत्तर के अंतर्गत है, इसलिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम चलते हैं अनुच्छेद चौहत्तर और पचहत्तर। अनुच्छेद चौहत्तर में राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद होगी। नेक्स्ट है अनुच्छेद 75 मंत्रियों के बारे में अन्य उपबंध, जिसमें हम देखते हैं प्रधानमंत्री का वर्णन, यानी कि मंत्री परिषद का जो प्रमुख होगा वो प्रधानमंत्री होगा। यह हमें मिलता है अनुच्छेद 75 के अंतर्गत। तो ये तो संविधान की जो लैंग्वेज है उसके अकॉर्डिंग है, लेकिन आपको याद रखना है अनुच्छेद चौहत्तर मंत्री परिषद का विवरण है जो राष्ट्रपति को सहायता देगी। अनुच्छेद 75 प्रधानमंत्री का वर्णन है जो कि मंत्री परिषद का प्रधान होगा। चलिए नेक्स्ट है भारत के महान्यायवादी, जिनका वर्णन मिलता है हमें अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत कि भारत का एक महान्यायवादी होगा। नेक्स्ट है 79, 80 और 81। अनुच्छेद 79, अनुच्छेद 80 और अनुच्छेद 81 तीनों बिल्कुल सीक्वेंस में याद रखने हैं। अनुच्छेद उन्यासी संसद का गठन, अनुच्छेद 80 राज्यसभा की संरचना और अनुच्छेद इक्यासी लोकसभा की संरचना का वर्णन मिलता है। पहले राज्यसभा जो उच्च सदन है, उसके बाद लोकसभा, ठीक है, इस तरीके से आप याद रखिएगा। अनुच्छेद उन्यासी संसद का वर्णन, अनुच्छेद 80 राज्यसभा की संरचना और अनुच्छेद इक्यासी लोकसभा की संरचना का वर्णन मिलता है। अनुच्छेद 100 जो है, जिसमें सदनों में मतदान, रिक्तियों के होते हुए भी सदनों की कार्य करने की शक्ति और गणपूर्ति, ये सब हमें कहाँ मिलता है देखने को? अनुच्छेद 100 के अंतर्गत। बिल्कुल ऐसे याद रखिएगा कि अनुच्छेद 100 अध्यक्ष को निर्णायक मत का विशेषाधिकार मिलता है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 105। अनुच्छेद 105 संसद के सदनों की तथा उनके सदस्यों और समितियों की शक्ति का विशेषाधिकार आदि यहाँ पर देखने को मिलता है, यानी संसद को जो विशेषाधिकार है वो अनुच्छेद 105 के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 106 सदस्यों के वेतन भत्ते का विवरण जो है वो मिलता है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 108, 108 जो कि कुछ दशाओं में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक, दोनों सदनों की संयुक्त बैठक जो बुलाने का अधिकार किसको है? राष्ट्रपति को। तो 108 के अंतर्गत दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का भी प्रावधान है, वो अनुच्छेद 108 के अंतर्गत है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 110 जिसमें धन विधेयक बुलाना जो कि राष्ट्रपति बुलाते हैं लोकसभा में, तो धन विधेयक का जो परिभाषा है वो हमें अनुच्छेद 110 के अंतर्गत देखने को मिलती है। तो जो इम्पोर्टेंट है वही मैं आपको बताऊंगी कि मैंने आपको बताया कि अनुच्छेद बावन, तिरपन, चौवन, इकसठ, बहत्तर राष्ट्रपति के संबंध में हमने देखा, उपराष्ट्रपति के संबंध में हमने अनुच्छेद तिरसठ और चौसठ को देखा, उसके बाद हमने चौहत्तर और पचहत्तर मंत्री परिषद और प्रधानमंत्री के संबंध में देखा, फिर हमने अनुच्छेद 79 संसद का गठन, अनुच्छेद 80 राज्यसभा की संरचना, अनुच्छेद 81 लोकसभा की संरचना, अनुच्छेद 100 अध्यक्ष को निर्णायक मत का अधिकार, अनुच्छेद 105 संसद को विशेष अधिकार, 108 के अंतर्गत देखा हमने कि संयुक्त अधिवेशन लोकसभा और राज्यसभा की, और अनुच्छेद 110 देखा हमने धन विधेयक की परिभाषा, ठीक है। उसके बाद आप नीचे आ जाइए, नीचे जहां हम देखेंगे अनुच्छेद 124, अनुच्छेद 124 संघ की न्यायपालिका, इसका वर्णन मिलता है, जिसमें अनुच्छेद 124 सुप्रीम कोर्ट की स्थापना और गठन का वर्णन मिलता है। 125 न्यायाधीशों के वेतन संबंधी विवरण मिलता है। उसके बाद अनुच्छेद 131 उच्चतम न्यायालय की आरंभिक अधिकारिता, ठीक है, ये चीज आपको याद रखनी है कि जो मूल आरंभिक अधिकार हमने देखे थे जब हमने क्वेश्चन आंसर सीरीज देखी थी कि सुप्रीम कोर्ट को जो मूल अधिकार है वो कौन-कौन से होते हैं, तो वो अनुच्छेद 131 के अंतर्गत देखने को मिलता है। अनुच्छेद 137 जिसमें हम देखते हैं न्यायिक पुनरावलोकन, ठीक है, न्यायिक पुनरावलोकन एक सौ सैंतीस अनुच्छेद के अंतर्गत। उसके बाद है 143, 143 अनुच्छेद उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की राष्ट्रपति की शक्ति। उच्चतम न्यायालय से परामर्श लेने की शक्ति जो है वो राष्ट्रपति को होती है और राष्ट्रपति को वो बाध्य नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज हमने पहले भी पढ़ी थी, तो यहाँ पर एकदम अच्छे से याद रखना है। अनुच्छेद 143 उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की राष्ट्रपति को शक्ति जो है वो प्राप्त है। नेक्स्ट हम देखते हैं भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक 148 अनुच्छेद के अंतर्गत कि भारत का एक नियंत्रक और महालेखा परीक्षक जो है वो होगा। हमने भाग पांच जो है वो संघ के अंतर्गत देखा, जिसमें हमने संघ की जो कार्यपालिका है उसमें हमने सभी को देखा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद, उच्चतम न्यायालय। अब हम देखेंगे भाग छह जो जिसमें राज्य का विवरण मिलता है। चलिए इसके अंतर्गत कौन-कौन आते हैं, तो हमें क्या-क्या याद करना है देखते हैं। अनुच्छेद एक सौ बावन के अंतर्गत राज्य की परिभाषा मिलती है। अनुच्छेद एक सौ तिरपन राज्यों के राज्यपाल, राज्यपाल के पद का विवरण है। अनुच्छेद एक सौ चौवन राज्य की कार्यपालिका शक्ति, अनुच्छेद 155 राज्यपालिका, राज्यपाल की नियुक्ति का विवरण है और अनुच्छेद 156 राज्य की पदावधि और नेक्स्ट है अनुच्छेद एक सौ सत्तावन राज्यपाल के पद के लिए शर्तें। तो ये सभी आपको याद रखनी होगी। उसके बाद याद रखना है अनुच्छेद 161 क्षमा आदि की कुछ मामलों में दंडादेश के निलंबन, परिहार या लघुकरण की राज्यपाल की को शक्ति प्राप्त होगी, यानी क्षमादान का जो अधिकार है वो राज्यपाल को होगा। इससे पहले हमने देखा था कि राष्ट्रपति को क्षमादान यानी मृत्यु दंड क्षमा करने का अधिकार होगा अनुच्छेद बहत्तर के तहत।
और यहाँ हमने देखा कि राज्यपाल को 161 के तहत क्षमा का अधिकार प्राप्त है। नेक्स्ट हम देखते हैं अनुच्छेद एक के अंतर्गत राज्यपाल की सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद होगी। अनुच्छेद एक के तहत मंत्रियों के बारे में अन्य उपबंध यानी कि मंत्रियों के हेड जो हैं वो कौन होंगे? मुख्यमंत्री होंगे। और वहीं हमने केंद्र में देखा था कि अनुच्छेद चौहत्तर के अंतर्गत एक मंत्री परिषद होगी जो कि राष्ट्रपति को सहायता देगी और अनुच्छेद पचहत्तर के अंतर्गत प्रधानमंत्री जो कि मंत्रियों के हेड होंगे। वहीं एक और चौसठ में हमें राज्य में मंत्री परिषद का विवरण मिलता है। अनुच्छेद 165 राज्य का महाअधिवक्ता होगा। अनुच्छेद 165 महाअधिवक्ता का वर्णन मिलता है। नेक्स्ट है अनुच्छेद एक सौ अड़सठ। अनुच्छेद एक सौ अड़सठ, एक सौ एक सौ उनहत्तर और 170 और अनुच्छेद 171। इन चारों को एक साथ ही याद रखना है। जिस तरीके से हमने संसद, राज्यसभा और लोकसभा इनको याद रखा था। संसद हमने देखा था कि अनुच्छेद उन्यासी संसद का गठन, अनुच्छेद 80 राज्यसभा की संरचना, अनुच्छेद 81 लोकसभा की संरचना का विवरण मिलता है। वहीं अनुच्छेद एक सौ अड़सठ राज्यों के विधानमंडल का गठन, अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर राज्यों में विधान परिषद का सृजन, अनुच्छेद 170 विधानसभाओं की संरचना और अनुच्छेद इकहत्तर, एक सौ इकहत्तर प्रधान विधान परिषदों की संरचना का वर्णन मिलता है। तो इस तरीके से आप कोरिलेट करके भी याद रख सकते हैं। उसके बाद है अनुच्छेद 214 जिसमें राज्यों के लिए एक उच्च न्यायालय होगा। ठीक है, प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय होगा। सुप्रीम कोर्ट देखा हमने, अनुच्छेद 124 के अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट के गठन का वर्णन है। उसी तरीके से 124 को यदि आप 124 को देखेंगे, 214 करके, तो राज्यों के लिए उच्च न्यायालय का प्रावधान है। उसके बाद है अनुच्छेद 216 उच्च न्यायालय के गठन का वर्णन मिलता है। उसके बाद देखिए भाग सात जो है, जिसको आपको याद नहीं रखना है क्योंकि ये क्या है, निरस्त है। भाग आठ अंक के अंतर्गत संघ और राज्य के क्षेत्र का वर्णन मिलता है। इसमें बस आपको यही याद रखना है कि संघ राज्य क्षेत्र का वर्णन भाग आठ के अंतर्गत दो सौ उनतालीस अनुच्छेद से लेकर 242 अनुच्छेद तक का वर्णन मिलता है। नेक्स्ट हम भाग नौ देखेंगे जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। भाग नौ जिसमें हम पंचायत व्यवस्था को देखते हैं, सत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे और तिरानवे के अंतर्गत पंचायत की व्यवस्था जो है वो की गई। ठीक है, ये हमें पहले हम पढ़ चुके हैं राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत। इसके अलावा भाग नौ संविधान के अनुच्छेदों में अनुच्छेद क से लेकर अनुच्छेद न तक पंचायत व्यवस्था का उल्लेख है। ठीक है, इस तरीके से आपको याद रखना है।
नेक्स्ट है भाग नौ क नगर पालिकाएं, ये भी 243 के अंतर्गत ही जोड़ा गया, यानी भाग नौ पंचायती व्यवस्था, भाग नौ क नगर पालिकाएं और भाग नौ ख सहकारी समितियां, ये तीनों जो हैं ये भाग नौ के अंतर्गत ही आई, यानी ये संविधान के संशोधन के अंतर्गत बाद में जोड़ी गई, जिसमें हमने देखा कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अंतर्गत जो है वो पंचायत को जोड़ा गया और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के अंतर्गत नगर पालिकाओं को जोड़ा गया। तो आज हमने भाग पांच, भाग छह, भाग सात, भाग आठ और भाग नौ यहाँ तक कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम भाग दस से करेंगे, जिसमें हम अनुसूचित जाति और जनजाति के बारे में देखेंगे कि कौन से अनुच्छेद में कौन सी बात उल्लेखित है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.